आरबीआई गवर्नर ने इस बात का जवाब दे दिया है कि क्या आरबीआई एक हजार रुपए का नोट लाने वाला है। आप इस बात का जवाब यहां जान सकते हैं। जवाब जानने के लिए देखिए ये स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात।
आरबीआई गवर्नर शक्तिकांता दास ने मुंबई में 2000 रुपए के नोट चलन से बाहर करने के लिए आरबीआई के फैसले के बाद पहली बार बयान दिया है। यहां उन्होंने विस्तार से इस बात की जानकारी दी कि देश के सबसे बड़े नोट को इस समय चलने से बाहर करने का निर्णय लेने के पीछे आखिर क्या वजह है। आरबीआई गवर्नर ने इस बात का जवाब दे दिया है कि क्या आरबीआई एक हजार रूपए का नोट लाने वाला है। शक्तिकांत दास ने कहा है कि फिलहाल ऐसा कोई प्लान नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 नवंबर 2016 को रात 8 बजे टेलीविजन घोषणा के जरिए इस बात का ऐलान किया था कि 1000 रुपए और तत्कालीन 500 रुपए के नोटों की नोटबंदी की जा रही है। उसी रात 12 बजे के बाद 1000 रुपए और उस समय चलने वाले 500 रुपए के नोट लीगल टेंडर नहीं रहे थे। देश में नोटबंदी का ये फैसला काले धन की रोकथाम के उद्देश्य से लाए जाने की बात कही गई थी। उसके बाद बैंकों में लगातार कई दिनों तक एक हजार और पाँच सौ रुपए के नोट बदलने और जमा करवाने वालों की भारी भीड़ के दृश्य आज भी जहन में ताजा से लगते हैं। Bureau report, GSTV.
प्रधान।